तो जब kejriwal के लिए दिल्ली सरकार के पास जो है वो दो विकल्प हैं। पहला तो यह है कि kejriwal को इस्तीफा देना होगा, विधायक दल का नया नेता चुना जाएगा, और दूसरा विकल्प, सेकंड ऑप्शन यह है कि kejriwal सरकार पर संवैधानिक संकट, एल जी सरकार बर्खास्त करने की सिफारिश कर सकते हैं। तो यही दो विकल्प हैं। और क्योंकि आम आदमी पार्टी लगातार इस बात पर अड़ी हुई है कि arvind kejriwal जेल के अंदर से ही सरकार चलाएंगे, तो हम सीधा विक्रांत से ही समझते हैं। विक्रांत, ये दो ऑप्शंस तो हमें दिखाई दे रहे हैं, लेकिन arvind kejriwal पर क्या सूट कर रहा है, कितने ऑप्शन है उनके पास?
देखिए, मुझे जो आम आदमी पार्टी के नेताओं से बातचीत करके समझ में आता है, मुझे ये साफ दिखाई दे रहा है कि आम आदमी पार्टी ने ये मोटे तौर पर फैसला ले लिया है कि arvind kejriwal ही इस सरकार के मुखिया रहेंगे। इसके पीछे दो तीन चार कारण नजर आते हैं कि इस समय लोकसभा के चुनाव बिल्कुल सामने हैं, arvind kejriwal इस पार्टी के मुखिया हैं, इस पार्टी का चेहरा है, arvind kejriwal सबसे बड़े नेता हैं, लेकिन वो जेल में है। अगर उनकी सरकार इस्तीफा दे देती है, किसी नए आदमी को नेता बना देती है, तो arvind kejriwal के नाम पर मिलने वाला जो जो सहानुभूति और बाकी चीजें हैं वो arvind kejriwal के नाम के अलावा नहीं मिलेंगी। और arvind kejriwal सबसे बड़ा चेहरा है, अगर वो एक बार इस्तीफा दे देते हैं तो लोग उन्हें कहीं भूलने ना लग जाएं, इसलिए पार्टी कभी उनका साथ नहीं छोड़ेगी।
हम्म
तो मुझे नहीं लगता कि आम आदमी पार्टी के विधायक दल कोई नए नेता का चयन करेंगे, नए नेता का चुनाव करेंगे।
हम्म
और अगर नया नेता नहीं चुना गया, सरकार नई नहीं बनाई गई, नए मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया, तो इस समय वर्तमान परिस्थितियों में कोई और विकल्प नहीं दिख रहा, क्योंकि उसकी तरफ हाईकोर्ट ने भी इशारा किया था कि अगर कोई संवैधानिक संकट पैदा होता है तो इसमें न्यायिक हस्तक्षेप तो नहीं किया जा सकता, लेकिन कोर्ट, लेकिन राज्यपाल, उपराज्यपाल और राष्ट्रपति के पास अथाह पावर है, ये कार्यपालिका का अधिकार क्षेत्र है और वही इस मामले में कार्रवाई कर सकते हैं।
हम्म
तो क्या उस तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, ये कुछ समय बाद पता चलेगा।
यानी कि सिंपैथी वोट्स पर पूरी पूरी नजर आम आदमी पार्टी की है और यही वजह है कि आम आदमी पार्टी नहीं चाहती कि arvind kejriwal इस्तीफा दें। arvind kejriwal पंद्रह अप्रैल तक न्यायिक हिरासत में हैं और जेल में उनकी पहली रात काफी बेचैनी भरी रही। उनके घर से आया खाना उन्हें दिया गया, उसके बाद उन्होंने किताब पढ़ी और फिर सोने के लिए चले गए, लेकिन पूरी रात उन्हें ठीक से नींद नहीं आई। हालांकि उन्हें गद्दा, तकिया और कंबल सब दिया गया, लेकिन वे रात में परेशान परेशान दिखाई दिए।
जेल में kejriwal की पहली रात बेचैनी भरी रही, वो परेशान से रहे। सोमवार शाम जब वो तिहाड़ जेल पहुंचे तो उनके लिए पहले से ही बैरक तैयार कर लिया गया था। जेल नंबर दो के बैरक में kejriwal को रखा गया। बैरक की लंबाई चौदह फीट, चौड़ाई आठ फीट। kejriwal की बैरक में एक टी वी लगा है। सीमेंट का ऊंचा चबूतरा बना हुआ है। बैरक के बाहर चार सुरक्षाकर्मी हमेशा तैयार रहेंगे। बैरक में सी सी टी वी लगा हुआ है।
Arvind Kejriwal को डायबिटीज की शिकायत है, ऐसे में उन्हें उसी के मुताबिक स्पेशल डाइट और खाने की सुविधा दी जाती रहेगी। पंद्रह अप्रैल तक Arvind Kejriwal तिहाड़ जेल में ही रहेंगे। हालांकि पहली रात वो सही से सो नहीं सके, रात में बेचैन रहे, बीच बीच में नींद खुलती रही। सुबह kejriwal ने चाय और बिस्किट का नाश्ता किया। kejriwal जेल में अखबार पढ़ सकते हैं, किताब पढ़ सकते हैं और सुबह कुछ समय के लिए बैरक के बाहर रह सकते हैं, लेकिन बाद में उन्हें बैरक में लौटना पड़ सकता है। kejriwal अपनी बैरक में टीवी देख सकते हैं और जेल नियमों के मुताबिक उन्हें अपने परिवार के लोगों से मिलने की इजाजत भी दी गई है।
तो कल ही जानकारी सामने आई थी और जानकारी ये थी कि ईडी की पूछताछ में arvind kejriwal ने आतिशी और सौरभ भारद्वाज का नाम लिया है। तो सवाल यही उठ रहा है कि क्या डैमेज कंट्रोल को लेकर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, ये आरोप लगाए गए हैं। सवाल ये भी कि अगर कल को कोई कार्रवाई होती है तो पहले से ही सिंपैथी जनता की आम आदमी पार्टी के साथ रहेगी, क्या यही वजह है दीपक?
देखिए बिल्कुल अंकिता, अभी तक जिस तरह से नाम लिया गया था एक दिन पहले कोर्ट के अंदर, तो उसके बाद से ही लगातार हलचल मची हुई है। हालांकि ईडी की तरफ से कोई ऐसी हलचल नहीं है कि उनसे पूछताछ के लिए अगर उन्हें जरूरी लगेगा कि इस दिल्ली शराब नीति मामले में उन, उनसे पूछताछ की कोई ज़रूरत है। हालांकि अब तक विजय नायर का जो स्टेटमेंट था, जो बयान उन्होंने kejriwal को दिखाए थे ईडी ने, उन बयानों के आधार पर सीधा सीधा संपर्क आतिशी और सौरभ भारद्वाज से विजय नायर का था, ऐसा कहा गया था कोर्ट में कल ए एस जी राजू की तरफ से। और उसके बाद से अब ईडी क्या उनसे पूछताछ करेगी दोनों से, क्योंकि नाम तो पहले डेढ़ साल पहले भी दिए जा चुके हैं, ऐसा विजय नायर के स्टेटमेंट में भी था।
हाँ,
अब ईडी को लगेगा कि इस पूरे मामले में अगर उनकी कोई आ, कोई बातचीत इस तरह से उस दौरान होती थी, क्योंकि आप सूत्र पहले ही बता चुके थे कि उन दौरान सौरभ भारद्वाज जो है आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता थे और पूरा मीडिया सेल का हेड जो था वो विजय नायर था, तो ऐसे में उनकी बातचीत होना लाजिमी था, कभी भी बातचीत हो सकती है।
हम्म
लेकिन ईडी का क्या रुख रहेगा इस पूरे मामले पर, वो देखना होगा। जी।
ठीक है, लौटेंगे आपके पास दीपक। लेकिन kejriwal को तिहाड़ जेल में जिस बैरक में रखा गया वो छोटी सी सेल है और माना यह जा रहा है कि अमूमन अचानक ऐसी छोटी जगह पर पहुंचने पर लोग बेचैन हो जाते हैं और ऐसे में arvind kejriwal को भी परेशानी हो सकती है। सूत्रों के मुताबिक जेल मैनुअल के अनुसार ही kejriwal को सुविधाएं दी जाएंगी, उन्हें अन्य सुविधाएं नहीं मिलेंगी।
दिल्ली के मुख्यमंत्री की पिछली रात जेल में कटी। सोमवार को उन्हें राउज एवेन्यू कोर्ट ने पंद्रह अप्रैल तक के लिए न्यायिक हिरासत में भेज दिया था और सोमवार शाम उन्हें तिहाड़ जेल ले जाया गया, जहां उन्हें जेल नंबर दो के एक बैरक में रखा गया।
Kejriwal अपने बैरक में अकेले ही हैं और उनके साथ कोई नहीं है। जेल में kejriwal ने अपने लिए कुछ चीजों की मांग की थी। जेल में उन्होंने तीन किताबों की मांग की। श्रीमद् भगवद गीता और रामायण के साथ how prime ministers decide किताब मांगी थी। उन्होंने एक टेबल, कुर्सी, अपने लिए दवाइयां, घर का खाना और गद्दा, चादर, दो तकिए, दरी, चश्मा, पेन, नोटपैड मांगा और साथ ही गले में एक लॉकेट पहनने की इजाजत मांगी थी, जिसकी इजाजत उन्हें दे दी गई। Kejriwal को तिहाड़ जेल में जिस बैरक में रखा गया है वो छोटी सी सेल है और माना जा रहा है कि अमूमन अचानक ऐसी छोटी जगह पर पहुंचने पर लोग बेचैन हो जाते हैं। ऐसे में arvind kejriwal को भी परेशानी हो सकती है। सूत्रों के मुताबिक जेल मैनुअल के अनुसार ही kejriwal को सुविधाएं मिलेंगी, उन्हें अन्य सुविधाएं नहीं मिलेंगी।
दिल्ली शराब घोटाला मामले में न्यायिक हिरासत में तिहाड़ जेल में गए arvind kejriwal को सुबह छह बजे तक उठना होगा। उन्हें नाश्ते में अन्य कैदियों की तरह चाय और बिस्किट मिलेगा। Kejriwal चाहेंगे तो उन्हें शुगर फ्री चाय मिलेगी। इसके अलावा उन्हें डॉक्टर के बताए अनुसार मेडिकल की सुविधाएं और दवाइयां भी मुहैया कराई जाएंगी।
arvind kejriwal को घर से आया खाना खाने की इजाजत है। उन्होंने जेल के रजिस्टर में परिवार के जिन लोगों के नाम दर्ज कराए हैं उनसे वो हफ्ते में दो बार वीडियो कॉल पर बात कर सकते हैं और हर रोज पांच मिनट फोन पर बात कर सकते हैं। कोर्ट ने आदेश दिया है कि kejriwal की हर रोज मेडिकल जांच की जाती रही और जरूरत पड़ने पर उन्हें माकूल इलाज दिया जाएगा।
तो दीपक और जावेद हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। दीपक, बहुत संक्षेप में जल्दी से हमें बताइए कि arvind kejriwal की रात कैसी कटी?
देखिए, देर रात उन्होंने अपने घर का बना हुआ खाना खाया, उन्हें घर का खाना दिया गया था। उसके बाद देर रात वो, क्योंकि सूत्र बता रहे थे कि जेल के अंदर जो जगह होती है जहां पर पहली बार किसी का आना होता है तो उन्हें बेचैनी होती है, नींद भी नहीं आती, क्योंकि वो एकदम से नया कमरा होता है, छोटी सी सेल होती है, चौदह बाई आठ की वो सेल है जिसमें arvind kejriwal को रखा गया है। तो वहाँ पर जो चीज़ें मुहैया होती हैं वो उतनी चीज़ें नहीं होती और जेल मैनुअल के हिसाब से ही सारी चीज़ें रखी जाती है और इसी वजह से उन्हें हो सकता है कि रात को परेशानी हुई हो, सोने में थोड़ी दिक्कत आई हो और ये बेचैनी भी महसूस हो सकती है, क्योंकि ये हर बार हर जेल में आने वाले शख्स के साथ ऐसा होता है, ऐसा जेल सूत्रों का कहना है।
हम्म जी
जी
ठीक है, लौटेंगे आपके पास, लेकिन जावेद का भी रुख कर लेते हैं। जावेद, बीजेपी कह रही है हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या। अगर आरोप लगा रहे हैं तो नाम भी बताइए, किसने आपको कांटेक्ट किया बीजेपी में शामिल होने के लिए?
बीजेपी ये पूछ रही है कि आखिर कौन दबाव डाल रहा है, किसके जरिए संपर्क किया गया, उसका नाम का खुलासा कीजिए। और बीजेपी इसलिए भी पूछ रही है क्योंकि इससे पहले भी आम आदमी पार्टी विधायकों को तोड़ने का आरोप लगाती रही है, उसकी बाकायदा बीजेपी ने शिकायत दर्ज की है। लेकिन अभी हमें यह समझना होगा कि अभी जो स्थिति चल रही है, arvind kejriwal की गिरफ्तारी हुई है और कोर्ट में ईडी ने arvind kejriwal के हवाले से आतिशी और सौरभ भारद्वाज का नाम लिया है। ऐसे में पहली लीडरशिप आम आदमी पार्टी की जेल में है, जो तमाम बड़े नेता थे, चाहे मनीष सिसोदिया हो, kejriwal हो, सत्येंद्र जैन या फिर संजय सिंह। ऐसे में जो arvind kejriwal के सबसे बड़े नेता इन चारों के बाद बचते हैं सौरभ भारद्वाज, आतिशी जो कि मुख्य प्रवक्ता की भूमिका में है, दिल्ली सरकार में मंत्री हैं, राघव चड्ढा और दुर्गेश पाठक, अब इनको निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है, ऐसा आम आदमी पार्टी का कहना है। क्योंकि अगर इनको निशाना बनाया जाता है, इनको भी अरेस्ट किया जाता है या कोई कार्रवाई ईडी की तरफ से होती है, तो आप समझ लीजिए कि आने वाले समय में आम आदमी पार्टी के लिए चुनावों में बहुत मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि सबसे बड़ा चेहरा arvind kejriwal वो इस वक्त जेल में है। दिल्ली में मई में चुनाव होने हैं, अभी हालांकि करीब दो महीने का वक्त है, दो महीने में बहुत सियासी चीजें आगे बढ़ेंगी, लेकिन आम आदमी पार्टी के लिए मुश्किल समय जरूर है और यही खतरा उनको है कि कहीं जो ये अब नेता है सेकंड लाइन ऑफ लीडरशिप के, अगर ये इन पर कोई कार्रवाई होती है तो निश्चित तौर पर बड़ी मुश्किल पार्टी के लिए होगी।
हम्म
तो आम आदमी पार्टी का आरोप लगातार यही है। और दूसरा जो आरोप उन्होंने लगाया कि इस्तीफा वो नहीं देंगे, जेल से सरकार चलेगी, वो कह रहे हैं कि अगर इस्तीफा arvind kejriwal ने दे।
जी, शुक्रिया जावेद।